दोस्तों, आज हम जिस मेडिसिन के बारे में जानेंगे वह सिर से लेकर पांव तक के अनेक रोगों को ठीक करने में सक्षम है। इस मेडिसिन का नाम है Hydrastis Canadeneis. नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर विकास स्वागत करता हूं आपकी अपने channel homeopathy the nature's gift पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए वीडियो का शुभारंभ करते हैं। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण जानकारी, अगर आपको इस चैनल पर बताई हुई मेडिसिन से किसी भी रोग में आराम मिला है या फिर आपको किसी भी रोग से संबंधित जानकारी चाहिए तो आप स्क्रीन पर बताए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। केवल एक ही बार में पूरा मैसेज लिखें। धन्यवाद। हाइड्रेस्टस प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसको गोल्डन सील भी कहते हैं। पहले जानते हैं कि हाइड्रेस्टस हमारे शरीर में कहां-कहां कार्य करती है, यानी action of Hydrastis canadensis. Hydrastis मुख्यतः हमारे शरीर के म्यूकस मेम्ब्रेन्स यानी श्लैष्मिक झिल्लियों पर कार्य करती है, जिस वजह से वह कान, नाक, आंत, यूट्रस, यूरिथ्रा इत्यादि पर कार्य करती है। अब जानते हैं हाइड्रेस्टस के रोगी और उसकी मानसिकता के बारे में। हाइड्रेस्टस का रोगी शारीरिक रूप से कमज़ोर होता है। रोगी की पाचन क्रिया बहुत ही कमज़ोर होती है, जिस वजह से उसे कोई ना कोई पेट संबंधी रोग लगा ही रहता है। रोगी कोई भी ज़रा सा काम करने पर थक जाता है। हाइड्रेस्टस रोगी बहुत ही डिप्रेस्ड, परेशान सा रहता है। अब जानते हैं हाइड्रेस्टस किन किन रोगों के होने पर उपयोग में लाई जाने वाली मेडिसिन है। सिर के रोग। हाइड्रेस्टस रोगी को सिर दर्द होती है, खासकर सिर के अगले भाग में। ऐसा रोगी को अक्सर कब्ज की शिकायत की वजह से होता है। यहाँ पर हाइड्रेस्टस का उपयोग करने से बढ़िया परिणाम मिलते हैं। रोगी को स्कल यानी खोपड़ी और गर्दन की मांसपेशियों में दर्द होती है, जिसे माइल्जिक पेन कहते हैं। इस तरह के सिर दर्द और माइल्जिक पेन में हाइड्रेस्टस के उपयोग से अच्छे परिणाम मिलते हैं। कान का रोग। हाइड्रेस्टस रोगी के कान से गाढ़ा पीले रंग का बदबूदार डिस्चार्ज यानी स्राव बहता है। कान में तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देती हैं। रोगी में बहरापन आ जाता है। ऐसी परिस्थिति में हाइड्रेस्टस लाभदायक मेडिसिन रहती है। नाक का रोग। हाइड्रेस्टस रोगी की नाक से गाढ़ा पीला गोंद जैसा स्राव निकलता है, जो हाइड्रेस्टस मेडिसिन का महत्वपूर्ण लक्षण है।
रोगी बार बार नाक को झिड़कता रहता है। रोगी की नाक में पपड़ियाँ जम जाती हैं, जख्म हो जाता है। इस तरह के नाक के रोग में हाइड्रेस्टस के उपयोग से रोगी को राहत मिलती है। इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। मुंह और गले का रोग। हाइड्रेस्टस रोगी के मुंह का स्वाद कड़वा रहता है। जीभ पर सफ़ेद मैल की परत जमी रहती है। जीभ में सूजन रहती है। रोगी की जीभ पर छाले हो जाते हैं और किनारों पर से जीभ कटी कटी सी रहती है। यहाँ पर हाइड्रेस्टस के उपयोग से अच्छे परिणाम मिलते हैं। हाइड्रेस्टस रोगी के गले और मुंह के तालू में छेद हो जाता है जो नाक तक चला जाता है। वहाँ से गाढ़े पीले गोंद जैसी कफ आती है, खासकर बहुत दिनों तक पारा व्यवहार करने के बाद। ऐसी परिस्थिति में हाइड्रेस्टस का उपयोग करने से रोगी को राहत मिलती है। पेट संबंधी रोग। हाइड्रेस्टस रोगी को कब्ज़ की समस्या रहती है, जिससे रोगी को सिर और पेट में दर्द होती है और रोगी को ऐसा मालूम होता है कि उसका पेट अंदर की ओर धंसता जा रहा है। ये हाइड्रेस्टस का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। रोगी के मल पर आंव यानी म्यूकस लिपटी रहती है और ये लक्षण आपको बहुत ही कम पुस्तकों में पढ़ने को मिलेगा। मल कड़ा होने की वजह से गुदा द्वार के स्थान पर कट पड़ जाते हैं यानी फिशर हो जाता है, जिससे रोगी को मल त्याग देने के बाद भी दर्द होती रहती है। ऐसी परिस्थिति में हाइड्रेस्टस लाभदायक मेडिसिन रहती है। हाइड्रेस्टस हमारे लीवर पर भी बढ़िया काम करती है। जब हमारा लीवर पूरी तरह से कार्य नहीं करता, जिसे टॉर्पिड लीवर कहते हैं, जिससे मल का रंग फीका पड़ जाता है, ऐसे में हाइड्रेस्टस लाभदायक मेडिसिन रहती है। पुरुष संबंधी रोग। हाइड्रेस्टस रोगी को गोनोरिया की सेकंड स्टेज में पीले रंग का स्राव निकलता है। ऐसे में हाइड्रेस्टस के उपयोग से बढ़िया परिणाम मिलते हैं। स्त्री रोग। जिन स्त्रियों के चेहरे का रंग फीका, आंखें धसी हुई और शरीर कमज़ोर होता है, जिन्हें लीवर से संबंधित रोग या एसिडिटी, बवासीर जैसे रोग लगे रहते हैं, उनमें हाइड्रेस्टस बहुत ही लाभदायक मेडिसिन रहती है। हाइड्रेस्टस रोगिनी को ज़्यादा मात्रा में लिकोरिया यानी श्वेत प्रदर की समस्या रहती है, जिससे उन्हें गुप्तांग में बहुत ज़्यादा खुजली होती है। ऐसा अक्सर ऋतुस्राव के बाद में होता है। ऐसी परिस्थिति में हाइड्रेस्टस के उपयोग से अच्छे परिणाम मिलते हैं। कमर दर्द। हाइड्रेस्टस रोगी को कमर में जकड़न और दर्द होती है। कुर्सी पर से उठने के लिए रोगी को दोनों हाथों की सहायता से खुद को कुर्सी पर से उठाना पड़ता है। ऐसे में हाइड्रेस्टस के उपयोग से रोगी को आराम मिलता है। इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। श्वास यंत्र रोग। हाइड्रेस्टस रोगी को सीने में जलन एवं दर्द होती है। रोगी को सूखी खांसी होती है। ब्रोंकाइटिस रोगी को गाढ़े पीले रंग गोंद जैसी बलगम निकलती है। रोगी को अक्सर पूरे शरीर में बार बार ठंडा पसीना आता है। रोगी को बाईं ओर लेटने पर दम घुटने लगता है। सीने में दर्द शुरू होकर बाएं कंधे तक दर्द चली जाती है।
ऐसे में हाइड्रेस्टस के उपयोग से बढ़िया परिणाम मिलते हैं। दोस्तों, अब आखिर में जानते हैं कि बताए हुए रोगों में हाइड्रेस्टस को किस तरह से उपयोग में लाना चाहिए। बताए हुए रोगों में हाइड्रेस्टस को मदर टिंचर फॉर्म में उपयोग में लाना चाहिए। एक चौथाई कप पानी में 10 ड्रॉप्स को डालकर पीना है। ऐसा आपको दिन में 3 बार दोहराना है। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video and wait for the next one. Till then, healthy India, happy India.